अब आप करेंगे जार्खन की जार्खन में मिली लॉक्टाउन में सक्ती बढ़ाय जाने और बिना ईपास लिए सड़क पर निकलने का सोमवार को दूसरा दिन था पहले दिन रविवार को प्रिशासन गाइडलाइन के पालन को लेकर बेहद सक्त नजर आई लेकिन दूसरे दिन सोमवार को राजधानी राची की क्या स्थिति रही इसका जाइजा लिया हमारे सहियोगी प्रतीक सिंग में आरहाल हम खरे हैं राजधानी राची के हिर्दे अस्तली अलवर्ट का चौप या फिर इसे फिराय लाल चौप का सकते हैं आप देख सकते हैं कि करीब तीन बजने वाले हैं और मुकमंत्री समेत सब्स्वार यह डीजीपी साहब ने भी कहा था कि सेफस्ट में पुलिस यहां डिपी ःगी राजधानी- राची यह इस्तिति देख सकते आँ आप हाँ यहां जरूर कुछ को पुलिस कर्मी है सामने आप देख सकते हैं कि 4 पुलिस कर्मी आइट ट्राफिक पुलिस हैं अगर इधर हम ससी को कहेंगे देकाने तो देखे कि तो पुछ लोग नहीं है लगातार गारी आ रही हैं लेकिन कोई चेकिंग नहीं हो रही है पुले तो पुछ लोग हैं जैन्मी गोले तो पुलीस हरकत में आती है लेकिन इसके पहले का भी नजरा आपने देखा कोई चेकिंग नहीं हो रही थी गारियों का आना जाना बदस्तूर जा रही है और यह हकीकत है रायधानी रांची के अलवर्ट एकका चौक की आपके पास पास है हाँ है एक सेकिंद मामा जी हम पास फुला दिखाने तर को पास हम लोग सर एक्चिली पेंट मेरा इस प को दिखाते चल रहे हैं जितने भी प्रसाशन दोख रहे हैं गाड़ी जोतों देखिए ना किया काम करते हैं आप और आइडियों सी बांगे तो क्या लगता है जिसता से चेकिंग होनी चाहिए पुलिस की बेवस्ता होनी चाहिए काई को रोना का संकर्मान है उस हिसाब से करते हैं यहां यहां पे तो नहीं है लेकिन हम देखे हैं प्रसा हुआ रातरूर चोग काफी बहुत जड़ा चेकिन चल रहा है वहां पे तो आदमी बचके नहीं निकल सकता है वहां पे चेकिन है इधर नहीं है उतना हम देख रहे हैं देखे कहीं नहीं है इधर भी आगे तो यह गोंत भी को यह है राधानी राची का हाल अलवटका चौग का यहां कोटवाली ठाना पड़ता है लेकिन यहां कोई चेकिंग नहीं होती जाहिट से बात है कि कोरोना को कैसे हराएंगे सःयोगी सथभी साथ परतिक सिंग लाइब सबन राची